दोस्तों नमस्कार। Padyatra के जरिए राजनीतिक सत्ता को बदला नहीं जा सकता है। Padyatra राजनीतिक व्यवस्था के समानांतर कोई वैकल्पिक सोच बना नहीं पाती है। Padyatra सिर्फ उस दिशा में उठाया गया एक कदम होता है। इसलिए यह ना पूछिए कि हम दक्षिण से पूरब की तरफ कब चलेंगे। सवाल यह है कि जिस हालत में यह देश आकर खड़ा हो चुका है उसमें सब कुछ बायस्ड है, राजनीति से प्रभावित है, राजनीतिक सत्ता के हाथों वह खेल रहा है। तो बहुत सारे कदम उठाने होंगे। 4080 किलोमीटर चलने के बाद, 135 दिन गुजारने के बाद, इस दौर में 12 पब्लिक मीटिंग भी की और 100 से ज्यादा अलग-अलग जगहों पर लोगों से संवाद भी किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी लगभग 13-14 प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। चलते हुए लोगों से बातचीत हुई। 275 जगहों पर, 100 से ज्यादा जगहों पर बातचीत बैठकर हुई। लाखों लोगों से मुलाकात, हाथ से हाथ पकड़ना, गले लगाना, संवाद बनाना, चाहे वो नागरिक समिति के लोग हों, कार्यकर्ता हों या फिर उस त्रासदी के मुक्तभोगी हो जो नफरत और घृणा से इस समाज में उन्हें हाशिए पर ढकेल चुकी है। और उसके बाद rahul gandhi का लाल चौक पर तिरंगा फहराना और शाम में पत्रकारों से बातचीत करना। लब्बोलुबाब आपके जहन में अभी नहीं उभरेगा। दरअसल rahul gandhi की इस Padyatra ने यकीनी तौर पर rahul gandhi को बदल दिया है। तो क्या congress भी बदलने को तैयार वाकई हो चुकी है? इस Padyatra ने दिल्ली को चौंका दिया है कि यह Padyatra कभी दिल्ली की तरफ देखती क्यों नहीं है, और दिल्ली जो ताकत का प्रतीक है उससे हटकर लगातार एक आंदोलन की शक्ल में यह Padyatra अगर बीते 135 दिनों से चल रही थी तो इसने दिल्ली की ताकत को कभी चुनौती क्यों नहीं दी? जो पत्रकार थे वो लगातार सोचते रहे ऐसे सवालों को दागा जाए जिससे लगे कि इस देश के प्रधानमंत्री narendramodi के काउंटर में कोई नेता आकर खड़ा हो गया है जो चुनौती दे रहा है अपने शब्दों के जरिए, बार-बार अलग-अलग सवालों के जरिए। इस जिक्र को और किसी ने नहीं, congress कवर करने वाले पत्रकारों ने ही पूछा। लेकिन इस देश के भीतर में क्या वाकई डिसेंट राजनीति हो सकती है? क्या ऐसी परिस्थिति आ सकती है जहां पर किसी राजनीतिक व्यवस्था को लेकर यह महसूस होने लगे कि इसके सरोकार और इसके संबंध और इसकी सोच और इसकी दृष्टि आम लोगों के साथ जुड़ी है? तो क्या यह भारत के भीतर राजनीतिक व्यवस्था के विकल्प की परिस्थितियों को तलाशती हुई एक ऐसी Padyatra है जिसने लोगों को सचेत किया है? और आने वाले वक्त में वो सचेत करने की दृष्टि जो है कई अलग-अलग माध्यमों से नजर भी आएगी।
यह सवाल आज इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण हो चला है क्योंकि सीधे तौर पर कोई हमला मौजूदा राजनीतिक सत्ता पर नहीं किया गया यह सोचकर कि इससे राजनीतिक लाभ कोई मिल जाए। और बड़ी महीन बात अपनी आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कश्मीर में की गई या श्रीनगर में कहिए कही गई, उसमें इस बात का जिक्र किया गया कि दरअसल राजनेता या नेताओं के संपर्क और संबंध जो जनता से बनते हैं उसके बीच मीडिया होती है। कल तक वो बायस्ड नहीं थी, आज वो बायस्ड हो चली है, तो संवाद के तरीके भी बदलने होंगे। इसलिए सवाल सिर्फ Padyatra का नहीं है, ऐसे ऐसे बड़े कदमों को उठाने की जरूरत है जिसके जरिए इस देश में वाकई एक वैकल्पिक राजनीतिक व्यवस्था बन सके। और उस व्यवस्था के दायरे में कौन नेता होगा, कौन सी पार्टी होगी, यह तब देखा जाएगा। और बिखरे हुए विपक्ष के आसरे मौजूदा सत्ता की जीत को मत आंकिए। बिखरा हुआ भविष्य इस देश के भीतर में तो 1977 में भी था। उस वक्त क्या हो रहा था, जनसंघ विलय को तैयार नहीं थी, समाजवादी पार्टी की एक अलग राह पकड़ी हुई थी, वामपंथियों की धुन कुछ और थी। जनता ने तय किया इंदिरा गांधी को हराना है और उसके बाद सारे राजनीतिक दल और नेता एक छतरी तले आकर खड़े हो गए। जेपी ने भी तब नहीं सोचा था कि कोई एक पॉलिटिकल पार्टी बना ली जाए, तो आज की तारीख में कोई कैसे सोच सकता है? सोचेगी जनता, और जनता सोचेगी कब? जब नेता जनता के बीच उनसे कांधे से कांधा मिलाकर और कदम ताल करते हुए इस तरीके से चले जहां नेता और जनता का भेद आपको मिटता हुआ दिखाई दे। तो जो Padyatra खत्म हुई और सामने जो नई चुनौती है, इस बीच में आज खुद को खड़े कर लीजिए और जरा समझने की कोशिश कीजिए कि इस Padyatra ने इस देश को कौन सा पाठ दे दिया है और वो कौन सी ताकत है जिसकी जानकारी rahul gandhi को पहले दिन से थी। कोई माने या ना माने, लेकिन कोई दूसरा शख्स मानने को तैयार नहीं था कि rahul gandhi कन्याकुमारी से कश्मीर तक पैदल चलकर पहुंच सकते हैं और इस दौर में वह कोई ब्रेक नहीं लेंगे, कोई विदेश यात्रा नहीं करेंगे, यानी भटकेंगे नहीं, सब कुछ चलते रहेगा। वो शख्स जानता था उसे पैदल चलना है। उसे पता था वह जिस विरासत को ढो रहा है, उस विरासत का मतलब यह था कि दरअसल वह कुछ भी करे वह congress के नेता के तौर पर होगा, नेहरू गांधी परिवार की विरासत को थामे हुए होगा। और शायद इसीलिए जब मनमोहन सिंह के दौर में जब उन्होंने जिस कागज को फाड़ा था, उस कागज में जो दर्ज था वो अपराधियों को बचाने के लिए इस संविधान के भीतर जिस अमेंडमेंट की व्यवस्था की गई थी और जो सरकार की तरफ से जारी किया गया था पर्चा, उसे फाड़ा था। लेकिन इस दिशा में किसी ने ध्यान नहीं दिया कि आखिर जो अपराधी होते हैं उन्हें बचाने की दृष्टि क्यों होनी चाहिए। लेकिन आज की तारीख में क्या ऐसी स्थिति आ गई है कि वो तमाम परिस्थितियां, तमाम विरासत एक झटके में rahul gandhi ने उस कवच को उतार दिया? तो आइए जिस रास्ते पर हम आपको आज ले जाना चाहते हैं तैयार हो जाइए, क्योंकि इस देश के भीतर सभी को मालूम है गुजरात मॉडल क्या है, गुजरात में क्या कुछ हुआ, उसके लिए किसी डॉक्यूमेंट्री की जरूरत नहीं है। इस देश में सभी को मालूम है कि अडानी अडानी कैसे बने, इसके लिए हिंडनबर्ग रिसर्च की जरूरत नहीं है। वह तो कानूनी तौर पर अंतर्राष्ट्रीय माध्यम और उसके मंचों के आश्रय चीजों को प्रभावित करेगा, ये देश के लोग जानते हैं। मैसेज आया कि कोई अगर सत्ता परिवर्तन हो जाए तो ये दोनों परिस्थितियां एक झटके में बदल जाएंगी। यह इस देश के भीतर में धीरे-धीरे एक एब्सोल्यूट परिवर्तन की दिशा में देश अगर बढ़ेगा और जितना इन्वेस्टमेंट मोदी को लेकर इस देश के जिन लोगों ने किया है या फिर जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट उसके ठीक समानांतर एक बेहतरीन भारत को लेकर किया है और उन सब के बीच राजनीतिक तौर पर जिसे परखा जा रहा है, और rahul gandhi ने खुद congress को लेकर जितना इन्वेस्टमेंट वैकल्पिक राजनीति की खोज को लेकर किया है और उसमें जनता का साथ वो चाहते हैं, तो मतलब बहुत साफ है 2024 को लेकर जनता को जनता से ही टकराना है। यह टकराव राजनीतिक तौर पर आपको नजर आ सकता है, लेकिन इस Padyatra पे जब आप लौटेंगे तो बहुत दिनों तक ऐसा खेल चलता नहीं है जो चल रहा है। और कितने दिनों तक आप इसे सस्टेन कर पाएंगे, चाहे वो गुजरात मॉडल हो चाहे अडानी मॉडल हो, एक हद तक ही चलती है। शायद इसीलिए एक आपको बैकग्राउंड की परिस्थितियों में ले जाने की यहां जरूरत है। किसान आंदोलन चल रहा था, वह एक जगह बैठा हुआ था, बैरिकेड लगा दिए गए, किल ठोक दी गई और ना जाने क्या-क्या किया गया। लेकिन rahul gandhi ने एक दूसरा पार्ट दिया। आप दिल्ली के इर्द गिर्द घेर कर बैठ जाते हैं तो आपकी निगाहों में दिल्ली होती है। हम लगातार चलते रहेंगे। कोई मूवेबल आंदोलन जो लगातार चल रहा है, लोग जुड़ते चले जा रहे हैं और वापस घरों में लौटकर चर्चा कर रहे हैं। राज्य के राज्य बदलते चले जा रहे हैं, 12 राज्य, 2 केंद्र शासित राज्य इस दौर में निकलते चले गए। हजारों पैदल यात्री लगातार बदलते जा रहे थे, नए नए जुड़ते जा रहे थे। तो क्या आंदोलन का मोबाइल होना और दिल्ली से कोई मतलब नहीं रखना और सत्ता और उसकी ताकत से दूर रहना, तो क्या ये दांडी मार्च की याद दिला रहा है जब नमक आंदोलन हुआ था और उसके बाद सिविल डिसोबीडियंस यानी असहयोग आंदोलन की इस देश में शुरुआत हो गई थी। अंग्रेज भी मान नहीं रहे थे कि किस छोर पर जाकर दांडी यात्रा हो रही है जो दिल्ली देखती नहीं, लंदन की तरफ तो बिल्कुल नहीं देखती और शिमला भी नहीं जाती है, जहां अक्सर मीटिंगें अंग्रेजों की होती थी। इस दौर में भी ध्यान दीजिए, राजनीति से दूर, राजनीतिक जुमलों से दूर, राजनीतिक पॉलिसी को लेकर कोई सीधी चोट नहीं, तत्काल में राजनीति को प्रभावित करने की कोशिश नहीं, एक लॉन्ग टर्म परिस्थिति में जिस सिंबल को खोजा जा रहा था, यह कोई तुलना यह नहीं की जाए कि उस वक्त महात्मा गांधी ने एक धोती पहनी थी, rahul gandhi ने एक टी शर्ट पहनी है। उस दौर में वो कपड़े बदल नहीं रहे थे, इस दौर में ये कपड़े बदल नहीं रहे हैं। सवाल इस देश के भीतर की सामाजिक आर्थिक परिस्थितियां इस बात की इजाजत देती ही नहीं है कि आप रोज एक नए कपड़े में ताना बाना बुनते हुए इस देश को समझाने निकल पड़े और देश कहे वाह, ताली ठोके या फिर वह आपकी छाती को छप्पन इंच का मान ले। ऐसी परिस्थिति इस देश में कोई ट्रेनिंग ही नहीं है इस डेमोक्रेसी के भीतर में, जब तक सरकार जनता से होते नहीं है। इसलिए शायद उस लंगोटी और टी शर्ट के बीच में आकलन मत कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। एक डिसेंट पॉलिटिक्स इस देश की जरूरत है, डिसेंट पॉलिटिशियन की जरूरत है, जो शोर शराबा हंगा हंगामा नहीं करता है, जो चिल्लाता नहीं है, जो बोलता तेज नहीं है, और उसके बाद वो संवाद बनाता है, कोई टोक देता है तो वो खामोश हो जाता है और खामोशी से उनकी बातों को सुनता है। शायद इसीलिए जर्नलिस्ट भी जिन चीजों को तलाश रहे थे उन्हें वह मिल नहीं रहा था, क्योंकि समाज के भीतर एक ट्रेनिंग चल रही थी इस Padyatra के जरिए। और rahul gandhi जब ये कहते हैं मैंने राहुल को मार दिया, आप मुझ में अब नया राहुल देखें, इसका मतलब क्या है? दो तीन मतलब बहुत साफ है कि विरासत का लाभ पाने की दृष्टि से जो rahul gandhi को देखा जाता था आप देख नहीं पाएंगे। राजनीति कैसी भी हो, देश के हालात कैसे भी हो, लेकिन गांधी नेहरू परिवार की एक भूमिका सत्ता के शीर्ष पर बैठी हुई परिस्थितियों के साथ होती थी, जिसमें उनके साथ कोई सरोकार किसी के कैसे होंगे कोई नहीं जानता है, मान के चलता है वह लीडर है और शायद इसीलिए वो जो भी करते हैं सही करते हैं। और शायद इसीलिए यह सवाल था कि जिस ऑर्डिनेंस का जिक्र हम कर रहे थे आपसे, जिस ऑर्डिनेंस को लाया गया और उन्होंने फाड़ दिया, उस परिस्थिति में अगर उसको आज की तारीख में उठाकर देखिए तो एक सवाल आपके जहन में तुरंत आएगा कि क्या वाकई कोई संसद मोहर लगा सकती है या कोई सरकार मोहर लगा सकती है जो क्रिमिनल हैं उनको दोबारा वोटिंग के पावर दे दिए जाए, चुनाव लड़ने की परिस्थिति ला जाए और उसके खिलाफ अगर कोई जा रहा है तो यह ऑर्डिनेंस क्यों आया? यह सवाल आज कौन कर सकता है जिसके पास नैतिक ताकत होगी। नैतिक ताकत इस Padyatra की सबसे बड़ी then है जो भारत की राजनीति में लगातार चूकती चली गई और नेताओं से दूर होती चली गई। इसलिए ध्यान दीजिए, नेताओं की जो पूरी फेरिस्त नजर आती है वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हो सकते हैं, वह bjp के हो, समाजवादी पार्टी के हो, आरजेडी के हो, टीएमसी के हो, टीआरएस के हो, congress के हो, किसी भी पार्टी के हो। ध्यान दीजिए, उस दौर में बाहुबली के साथ नेताओं की मौजूदगी या फिर उस इलाके के बाहुबली उस नेता के हिस्से के हिसाब से काम करना उनका, और उनकी नई पीढ़ी आकर कतार में खड़ी गई हो गई है। पार्लियामेंट के भीतर लगभग एक सौ बानवे ऐसे पॉलिटिशियन हैं जिनकी पिता या उनके परिजनों ने राजनीति की और वहां से उनको वो जमीन मिली और उनकी ताकत का लोहा हर कोई मानता है। ताकत का मतलब बाहुबल है, ताकत का मतलब पूंजी है, यानी एक डिसेंट पॉलिटिक्स गायब हो गई। पूरी नई पीढ़ी जो आई उसने उस रूप में अपने आप को समेट लिया जहां विरासत हर किसी के साथ थी। तो rahul gandhi जब ये कहते हैं तो वो विरासत का चोगा उतार चुके हैं। ऐसी परिस्थिति इस देश के भीतर में नेहरू गांधी परिवार में आजादी के बाद कभी नहीं आई, जब इतनी लंबी यात्रा करते हुए लोगों से संवाद बनाते हुए कोई नजर बदलाव का नहीं आ रहा है, कोई कमेंट पॉलिटिकल नहीं हो रहे हैं, दिल्ली को कोई चुनौती और चेतावनी नहीं दी जा रही है, सिर्फ फैक्ट्स का जिक्र हो रहा है। होते होते ये फैक्ट्स चाइना तक का जिक्र कर रहे हैं कि 2000 स्क्वायर किलोमीटर आपकी जमीन चली गई, कितने पेट्रोलियम स्टेशन उधर चले गए, और इसका जिक्र लद्दाख के लोग कर रहे हैं और कुछ आर्मी पर्सन कर रहे हैं। जो rahul gandhi इस बात का जब जिक्र कर रहे हैं तो सवाल देश की उन तमाम पॉलिसीज का भी है जिस दायरे में महंगाई और बेरोजगारी है। लेकिन फिर से लौटिए उस परिस्थिति में, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में सोनी सोरी का सवाल उठा कि उनके घर की बिजली चली गई, 24 घंटे के भीतर से भी कम वक्त में बिजली दोबारा लौट आई छत्तीसगढ़ में। वहां की राजनीति congress के हाथ में है, सियासत जो भी कहिए, लेकिन यह प्रभाव है। सवाल यह नहीं कि congress को एक नेता मिल गया, सवाल यह भी नहीं है कि क्या यह नेता विपक्ष की अगुवाई करेगा, सवाल यह भी नहीं है कि congress के पीछे सारा विपक्ष आकर खड़ा हो जाएगा। सवाल सिर्फ इतना है कि जनता क्या सोचती है, और जनता ने अगर तय कर लिया तो कोई अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव, rahul gandhi, ममता बनर्जी, कोई political party X Y Z इस दिशा में जा नहीं सकती है कि जनता जो सोच रही है उससे हटकर वह कोई कदम राजनीतिक तौर पर उठा ले। उसी दिशा में भारत की राजनीति बहुत धीरे-धीरे लेकिन बढ़ रही है, और यह परिस्थिति भारत की राजनीति में बहुत अरसे बाद दिखाई दे रही है। आप कह सकते हैं ऐसी राजनीति इससे पहले थी नहीं। राजनीति को साधने के लिए rahul gandhi की परिपक्वता, हमें लगता है दो शब्दों को और यहां समझिए राजनीतिक तौर पर, क्योंकि नेहरू का जो सोशलिज्म था उस प्रक्रिया के भीतर में कभी यह सवाल आता है कि डावोस या बांग्लादेश प्रधानमंत्री के साथ अडानी जा रहे हैं और पूरी की पूरी जो विचारधारा है वो बदलती हुई दिखाई दे रही है, या फिर पॉलिटिकल वे में परिवार के भीतर के वरुण गांधी का जिक्र आया तो उन्होंने क्या मैसेज दिया? आज आपका रेलेवेंस वहां खत्म हो गया है तो आप इधर आना चाहते हैं। गुलाम नबी आजाद का जिक्र आया तो क्या आया? ठीक है, आप उधर चले गए, आपको इधर आना है तो आ सकते हैं, यानी उधर आपका रेलेवेंस नहीं तो यहां भी उसी रूप में आकर बैठ जाइए आप। राजनीतिक तौर पर परिपक्वता की यह चीज, सवाल यह है कि पहले दिन से जो शख्स सोच रहा था मैं चल सकता हूं तो चलूंगा, तो क्या मोदी के सामने राजनीतिक विकल्प के तौर पर चाहे अनचाहे rahul gandhi के समानांतर Padyatra से निकली एक विचारधारा खड़ी हो रही है? और rahul gandhi जब यह कह रहे हैं कि अगर हम उस विचारधारा को खड़ा नहीं कर पाए तो हमें जगह-जगह उस राजनीति से दो-दो हाथ करना होगा जिसका हुनर हमें नहीं आता है, यह हुनर सिर्फ bjp और मोदी के पास है। तो क्या ऐसी परिस्थिति इस देश में आ चुकी है जो पारंपरिक राजनीति को अब छोड़कर एक वैचारिक राजनीति को अपनाकर इस देश को विकल्प दे पाए? और इसीलिए जो संकेत rahul gandhi दे रहे हैं उसमें वह उस माइन्यूट परिस्थितियों को परखना चाहते हैं कि क्या वाकई जब देश पूरी तरीके से बायस कर दिया गया, या तो हमारे साथ हो या हमारे खिलाफ हो, ऐसी परिस्थिति के बीच में राजनीति में हुनरमंद आप हो नहीं सकते हैं, क्योंकि सारे इंस्टीट्यूशंस जब उनके पास होंगे, सारा मीडिया उनके पास होगा, तो जो सुनाई भी देगा और जो रिएक्शन भी होगा वह उन्हीं इंस्टीट्यूशंस और मीडिया के जरिए जो प्रचार हो रहा होगा, जो जानकारी दी जा रही होगी उसी हो, तो ये ट्रेनिंग देगा कौन? तो आप कहेंगे क्या इस Padyatra के जरिए एक ट्रेनिंग दी गई है? हो सकता है। और क्या इस Padyatra के बाद एक दूसरी Padyatra, हमें लगता है इससे थोड़ी सी तौबा कीजिए, क्योंकि अलग-अलग हिस्सों में Padyatra से सिर्फ काम नहीं चलेगा और उसको लेकर अब राजनीतिक तौर पर जो दखल भारत की राजनीतिक व्यवस्था के भीतर वैचारिक तौर पर देने की जरूरत आ गई, जहां पे नेता को जनता को बड़ा मानना होगा और उससे संवाद बनाने के लिए खुद को छोटा करना होगा, और इसका मतलब है कि अपने अहम को छोड़ना होगा, अपने अहंकार को छोड़ना होगा और राजनीतिक तौर पर एक तारतम्यता आपको बनानी होगी जनता के साथ, यानी संवाद बनाना होगा। उसके बीच में मीडिया नहीं आना चाहिए। मीडिया की टेक्नोलॉजी बर्बाद कर सकती है, वह आबाद नहीं करेगी, क्योंकि टेक्नोलॉजी लोकतंत्र को जब हड़प सकती है, जो बीते दिनों नजर आ रहा है और विपक्ष की आवाज में सुनाई दे रहा है, तो आप उससे बच नहीं सकते हैं। अगला सवाल है कि क्या इस पूरी राजनीति के भीतर में क्या आप यह देख पा रहे हैं कि 2024 चाहे अनचाहे दायरे में आ गया? यकीनी तौर पर ध्यान दीजिए, सिर्फ 100 सीटों का खेल है। bjp की 100 सीट का घटना और congress की 100 सीट का बढ़ना 2004 की सिचुएशन में लाकर भारत की राजनीतिक व्यवस्था को लोकतांत्रिक और चुनावी प्रक्रिया के तहत लाकर खड़ा कर देगा। इस यात्रा के दायरे और उसके समानांतर की परिस्थितियों में क्या कांग्रेसियों को भी यह ट्रेनिंग मिल गई कि उन्हें खुद को कोई नेता नहीं मानना है, खुद को एक कार्यकर्ता मानना है?
उनकी पूंजी किसी काम की नहीं देगी, उनकी पूंजी के दरवाजे पर तो ईडी और IT कभी भी दस्तक देगी और आपको उलझा कर रख देगी, आप नोट गिन भी नहीं पाएंगे। तो क्या ऐसी परिस्थिति में congress या इस देश के राजनीतिक कार्यकर्ता तैयार हो चले हैं जो एक संवाद बनाएंगे? और जब राजनीति की लकीर और जनता के बीच की लकीर मिट जाती है तो फिर इमरजेंसी आप बार-बार जो जिक्र करते हैं उसके बाद तो एक पूरी पीढ़ी इस दौर में तैयार हो गई, कई पीढ़ियां आ गई, और उसके बाद जन्म लेने वाले बच्चे जो हैं वह भी 50 की उम्र के हो चले हैं। तो फिर इसका मतलब क्या है? मतलब है कि भारत के संविधान के साथ आप खिलवाड़ कर सकते हैं, लेकिन उस संविधान से होते हुए खिलवाड़ को लेकर और जनता की जरूरतों को जब हाशिए पर ढकेला जाता है तो जनता खुद तैयार होती है, वहां नेता मायने नहीं रखता है, उस संविधान से खिलवाड़ करने वाली राजनीतिक सत्ता मायने रखती है। जिसको हराना है वो मायने रखता है, किसको जिताना है ये मायने नहीं रखता है। और जीतती हुई परिस्थितियों में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को एक आकर खड़े होना ही पड़ता है अगर विचारधारा मिल चुकी है तो। और ये परिस्थिति भारत की राजनीति में करवट ले रही है, जो संकेत बहुत साफ तर उभर रहा है। इसीलिए ध्यान दीजिए, rahul gandhi का बोलना क्या लोगों को अच्छा लगने लगा है? पहले नहीं लगता था। उस दौर में rahul gandhi को लेकर जो कसीदे पप्पू के नाम पर कसे जा रहे थे, क्या इस दौर में बदल चुके हैं? और क्या वाकई दूसरे विपक्षी राजनीतिक दल जो कल तक साथ खड़ा नहीं होना चाहते थे, खुले तौर पर कहने से नहीं कतराते थे, हम इतने जूनियर पॉलिटिशियन के अंदर में कैसे काम करेंगे, आज की तारीख में साथ चलकर फोटो खिंचवाना चाहते हैं? यह बदलती हुई परिस्थितियों का खेल है या जनता का दबाव है या नैतिक बल नेता के साथ आकर जुड़ गया है? ये तमाम सवालों के बीच कुछ सवाल आपको आखिर में जरा समझने होंगे। इस देश की जनता बहुत धीरे-धीरे उस एब्सोल्यूट लड़ाई की तरफ बढ़ रही है और जो मीडिया से जुड़े हैं उन्हें समझना होगा कि प्रणव राय चाहते ndtv के तो वो हो सकते थे अरुण पुरी भी इंडिया टुडे के। और जब एक विचारधारा बहुत कन्विक्शन के साथ कोई जुड़ा होता है तो उसको त्यागने में कुछ उसको फर्क नहीं पड़ता है। और देश की जनता के भीतर अगर वो कन्विक्शन विचारधारा के साथ आ रहा है तो ये खतरे की घंटी है मौजूदा वक्त में उस सत्ता के लिए जिसका नाम rahul gandhi bjp और आरएसएस के तौर पर लेते हैं। क्योंकि विचारधारा अगर कन्विक्शन के साथ जुड़ जाए और राजनीतिक सत्ता अगर पलट जाए तो जो इन्वेस्टमेंट इस दौर में मोदी के साथ हुआ है वो कल निशाने पर होंगे ही, आप उससे इनकार कर ही नहीं सकते हैं। आज अगर एक परिस्थितियां जली हैं तो कल दूसरी परिस्थितियां भी उस दायरे में आकर खड़ी हो सकती है। नोएडा के भीतर फिल्म सिटी, उसमें चैनलों की भरमार, इस दौर में तो आपने ndtv को जाते हुए देखा, प्रणब राय की एक लंबी यात्रा 30-35 साल की उसको खत्म होते हुए पूंजी के सामने देखा, लेकिन क्या आपको लगता है कि जनता के भीतर के जो सवाल है वो धीरे-धीरे एब्सोल्यूट पॉलिटिकल सिचुएशन को आत्मसात करने की स्थिति में आकर खड़े होने लगे हैं? शायद ये हो रहा है और यह होना भारत की राजनीति के लिए कितना अच्छा या कितना दुखद है, यह एक अलग विश्लेषण की परिस्थिति है। लेकिन जब जिक्र congress मुक्त भारत का हुआ तो इसका मतलब था कि हमें विपक्ष मुक्त congress चाहिए। ऐसी परिस्थिति bjp ने इस देश में लाकर खड़ी कर दी, जहां हर छत्रप नतमस्तक हो गया और कहा गया दरवाजे पर ईडी और IT है। जी नहीं, इसके समानांतर विचारधारा का गायब होना है, वैचारिक तौर पर विजन हो रखकर न टकराने की स्थिति थी। और शायद इसीलिए congress चाहे अनचाहे अपने आप को उस जगह पे लाकर खड़ा कर रही है जहां उसे पॉलिटिकल पार्टीज से ज्यादा इस देश की जनता की जरूरत है, जो अपने आप को उस विचारधारा से जोड़ ले और वह विचारधारा congress कहे कि यह हमारी दी हुई विचारधारा है। यह Padyatra का संघर्ष दरअसल उसी की लड़ाई है और उसी की देन है। और शायद इसीलिए जिस आखिरी सवाल पे जब हम आ रहे हैं तो इस फहरिस्त में आपने देखा बहुत सारे लोग चले, इतने लोग चले कि कलाकारों की भीड़ थी, संगीतकारों की भीड़ थी, फिल्मकारों की भीड़ थी, इकोनॉमिस्टों की भीड़ थी, तमाम लोगों की भीड़ थी, एक दो जर्नलिस्ट भी नजर आए, तमाम लोग आपको नजर आते चले गए, पॉलिटिशियंस को। लेकिन इन सब की भीड़ क्यों थी और जनता लगातार क्यों जुड़ रही थी? क्योंकि यह उम्मीद की राजनीति जगाने की दिशा में बढ़ता हुआ पथ था जिसके भीतर विचारों की राजनीति को जगह मिलने का जिक्र हो रहा था। इसीलिए जब अंतिम प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आज श्रीनगर में हुई, उसमें दो तीन बातें बहुत खुले तौर पर साफ उभर कर आई और संकेत मिले कि दरअसल हमको बहुत अनबायस्ड परिस्थितियों को इस देश की राजनीति के जरिए नहीं, जनता के भीतर से पैदा करना है। और अनबायस्ड तभी होगा जब राजनीति अपने आप को जनता के साथ जोड़ना सीख ले और सड़क पर चलना और Padyatra करना उसका एक हथियार है। आने वाले वक्त में बिल्कुल न्यू पॉलिटिकल विजन की जो जरूरत है उसमें यात्रा के साथ-साथ और क्या-क्या होगा, क्योंकि जब खुले तौर पर कोई नेता कहे मैं जम्मू से गुजरा, मैं लद्दाख से गुजरा, मैं कश्मीर में आया, मुझे कोई खुश नजर नहीं आया। और देश के भीतर सफर करते हुए जितने लोग आए परेशानियों के साथ माथे पर शिकन, पेट और पीठ एक हो चुके, परिस्थितियों को जीते हुए आ रहे हैं, तो इसका मतलब बहुत साफ है कि मोदी सत्ता ने इस दौर में इस देश के भीतर इतना बिगाड़ दिया है कि उसको पटरी पर लाने के लिए महज Padyatra से काम नहीं चलेगा, कुछ और कदम उठाने होंगे। और यह कदम को लेकर rahul gandhi के संकेत हैं, आइडिया मेरे पास है, अब इसके इंप्लीकेशन की जरूरत है। तो मतलब बहुत साफ है कि Padyatra तो खत्म हुई, एक नई शुरुआत के लिए खत्म हुई है। इस Padyatra के साथ कुछ नई राजनीतिक परिस्थितियां आपको देखनी होंगी जो उन नौ राज्यों के चुनाव और उसके परिणामों से इतर जनता की पहल और जनता की अपनी प्रतिक्रिया के साथ उभर कर आएगी। कैसे आएगी, किस रूप में आएगी, इसको लेकर अब पहेलियां बुझाने का वक्त नहीं है, क्योंकि धीरे-धीरे सत्ता और लोकतंत्र दोनों ने टारगेट 2024 का लाकर खड़ा कर दिया है और सबको समझ में आ रहा है कि राजनीतिक तौर पर जनता की सक्रियता पॉलिटिकल पार्टियों का मुंह नहीं देखती है और यह नहीं जानती है कि उसे किसे जिताना है। उसे समझ में आ जाता है उसे क्या करना है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।